अस्सलाम वालेकुम। हाय दोस्तों, आप सब कैसे हैं? अल्लाह करम से आप सब भी ठीक होंगे। आप सबकी दुआ से हम भी ठीक हैं। जो भी मेरे चैनल पे नए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। लास्ट तक के वीडियो में बने रहिएगा। एक कप में रिफाइंड तेल ले ली हूँ, बड़े से बाउल में रख ली हूँ। आप तेल में भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। एक कप में पिसी हुई शक्कर ले ली हूँ। शक्कर पीस के ही लीजिएगा। ऐसे मैं तेल में रख लेती हूँ। अब पिसी हुई शक्कर को तेल को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से मिक्स नहीं करेंगे तो अच्छा नहीं बनेगा। इसको मैं अच्छे से फेंट ली हूँ, आप देख सकते हैं वाइट वाइट बन गया है ये। अब इसमें मैं एक दो चम्मच सूजी डालूँगी। एक छोटा कप है, नापेंगे तो दो चम्मच है। दो चम्मच में बेसन डालूँगी। इसमें मैं एक बड़ा कप मैदा डालूँगी। आप इसे ज़्यादा भी बना सकते हैं। हल्का सा मैं नमक डालूँगी, स्वाद अनुसार नमक नहीं डालना है, हल्का डालना है। खाने वाला सोडा आधा चम्मच डालूँगी। इन सभी को अच्छे से मिक्स करना है। पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। ऐसे अच्छे से मिक्स करके डो बना लेना है। अच्छे से मैं मिक्स कर ली हूँ, आप देख सकते हैं नरम डो बन गया है। ऐसे मैं साइड में रख देती हूँ। कढ़ाई रख दी हूँ गर्म होने के लिए। अब इसमें मैं नमक डालूँगी। ये नमक मैं बहुत बार यूज़ करके हूँ, इसलिए ये ब्राउन कलर का नमक दिख रहा है। ऐसे मैं फैला देती हूँ। अच्छे से नमक को फैला देना है। इसमें मैं ये स्टैंड रख देती हूँ। आप कुकर में भी बना सकते हैं, पर मैं आज बनाऊँगी कढ़ाई में बिना ओवन के। ऐसे मैं गर्म होने के लिए रख दी हूँ। आप कोई भी प्लेट लीजिए, प्लास्टिक का प्लेट मत लीजिए, स्टील का, सिल्वर का लीजिए। इसमें मैं तेल अच्छे से मैं लगा दी हूँ। अब मैं जो मिश्रण बनाई थी वो छोटे छोटे पीस में मैं रख ली थी पहले से ही काट के। इसका मैं छोटे छोटे लोई बना लेती हूँ। ऐसे मैं हल्के हाथ से दबा देती हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। मैं आज बनाऊंगी नान खटाई। बहुत कम मटेरियल में बन जाता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप इसे कभी भी बना के खा सकते हैं, चाय के साथ खाइए, मेहमानों को भी खिलाइए। इसी तरह मैं लोई को बना लेती हूँ। इसे हल्के हाथ से बनाना है और हल्के हाथ से दबा देना है। इसी तरह मैं सभी को बना लेती हूँ। छः पीस को मैं बना ली हूँ, आप देख सकते हैं। इसे मैं एक चाकू के सहायता से बीच में से कट लगा देती हूँ। कट लगाने से ये अच्छे से पक जाता है और बहुत जल्दी पक जाता है। ये ज़्यादा समय नहीं लगता है, दस से पंद्रह मिनट लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगता है। सभी मैं नान खटाई में कट लगा ली हूँ। हल्का कट लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। नमक अच्छे से गर्म हो गया है, कढ़ाई एकदम हिट हो गया है। अब इसमें मैं ये प्लेट नान खटाई का प्लेट रख देती हूँ। ऐसे मैं दस मिनट के लिए स्लो आंच पे ढक के रख देती हूँ।
स्लो आँच पे इसे मैं ढक के रख दी हूँ। दस मिनट के बाद देखेंगे, आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये फूला फूला बन गया है। आप बड़े छोटे भी बना सकते हैं। पाँच मिनट के बाद फिर से मैं देख रही हूँ। ये देख रहे हैं आप हल्का ब्राउन कलर का हो गया है, ये अच्छे से पक गया है। मुश्किल से पंद्रह मिनट लगता है बनाने में। इसे मैं निकाल लेती हूँ। अब मैं दूसरा प्लेट रख देती हूँ। इसी तरह मैं बना ली हूँ। इसे दूसरा प्लेट में रख देती हूँ पंद्रह मिनट के लिए और ये हो गया है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। इसे गरम गरम नहीं निकालना है, ठंडा करके ही निकालना है। आप देख सकते हैं। इसे मैं ठंडा करके निकाल ली हूँ प्लेट में। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, खाने में बहुत टेस्टी है। आप अपना भी खाइए, मेहमानों को भी खाए खिलाइए। आप इसे लंबे समय तक के रख सकते हैं, डिब्बे में करके ख़राब नहीं होता है। सभी नान खटाई को मैं निकाल ली हूँ, इसे मैं एक प्लेट में रख ली हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, ये खाने में बहुत टेस्टी है, बहुत कम समय में बन जाता है। आपको मैं एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट नरम बना हुआ है, कि बहुत अच्छा लग रहा है। आज मैं बनाई हूँ नान खटाई। आज की मेरी वीडियो आप सबको अच्छा लगा है तो कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। फिर से मैं दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, ब्राउन कलर आया है, बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत टेस्टी है। जो भी मेरे चैनल पे नए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलती है अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।